नमस्कार मित्रों, आज मैं आपको जड़ी बूटी के बाइद आता हूंगा, जड़ी बूटी का क्या काम है। मित्रों, आज कल देश और दुनिया में हाड की सनस्या बहुत तेज गती से परती चलिए रही है। मित्रों, खान पान में बद्राव, पेस्टी सायट बगरा एक खेतों में, हसलों में, सबजीों में, अनाज में, कीटनास के दबाई बगरा जो प्रियों बहुत बहुत तो इसकी वज़े से आज के हमारे जीवन में हाड की समस्या, किडनी की समस्या, सुगर की समस्या, मित्रो तो बहुत तरह तरह की बीमारियां बड़ी तेजी से साल हो रहा हो रहा है तो मित्रुम मैं आज आपको हाट अगए से बचने के लिए एक जड़ी मूटी के दिखारों मेरे हाथ में जड़ी मूटी है कि इस इमाम दस्ता से मैं इसको तूटकर पहले ये जंगल से जड़ी मू लाने के बाद इसको दूब में सुखाया गया है सुखाने के बाद इसको इमाम दस्ते में बूटकर इसको खुला बारी करते हैं इसके बाद मिर्सी में इसका पाउडर बना कर च्छान देते हैं मित्रो जड़ी बूटी का नाम है यह जड़ी है अरजुन की च्छाल तो अरज महन करकर चलनी से च्छान कर इसका कौडर बना लेजिए अब बनाने के बाद में मित्रो इसको दो गलास पानी में गुड के साथ दो गलास पानी में सुबह उड़ते ही हम पराताँ चाय पीते हैं पर चाय ना पीकर हार्ड अटेक रोगी दिल का दोरा बगारा की इसकात होती ह दिनके बीमार हो गयो होते हैं मित्रो चाय की जगह एक चमची चाय पस्ती तो गलास पानी में डालिए और छोड़ा सफ में गुड दाल दीजिए चीनी बिलकुल ना डाले मित्रो इसमें गुड दाल दीजिए और उसमें चोफाई पानी एक बटा-चार पानी जब रह तो मित्रो यह इस्कों फीळीजे दिकाती है दितका दोरह ज्यादा तर्खे जाल, फ्रभाबॉयद नहीं कंबलया हो जादा गाड़ा होनें से इसमेत की फुन नहीं पहुंच犍ने जांके विजैं दिन हाई ये फून को बहुत इच्छी तरीके से पतला करती है इसलिए हमारी नस्तों में पूरी तरह फून चलता है और नसी हमारी पूरी तरह से नहीं वगरा काम करती है मित्रो इसको एक चमच दो गलास पानी में डालकर ये बटा चार पानी रह जाने पर गुल के साथ इसको पी लिजिए मित्रो हाट अटक से हमेज़ शुपतार मिल जाता है इसको दिसंबर जन्वरी फर्वी बर्स में तीन महने इसको लगाता है सुपर चाय की जगे इसको पीजिए चाय जैसा ही इस वाद लगाता है थोड़ा सा चाय से टिप्रेंस होता है लेकिन चाय से आधर छोड़ तर इसको पीजिए इससे हाट अटक की समस्या से निजात मिल जाती है नहीं बाहुत